हेलो दोस्तों, जैसा कि इससे पहले की वीडियो में अगर आपने देखा होगा तो हम लोग 17 जनवरी 2023 का पेपर सॉल्व कर रहे थे। उसमें जो 15 नंबर के कंटेंट के क्वेश्चन थे उसे हम लोग सॉल्व कर चुके हैं और आज की इस वीडियो में 15 नंबर का जो pedagogy है उसे सॉल्व करेंगे। तो आप लोग बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप किए। और दोस्तों नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि ctet से रिलेटेड हर अपडेट हर वीडियो आपको टाइम पर मिले। स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। निम्नलिखित में से कौन से पद पर्यावरण अध्ययन शिक्षक की विशेषताएं विशेषताओं की व्याख्या करते हैं? ए में दिया गया है विषय वस्तु संचारक, बी है अधिगम सहजकर्ता, सी है सह अधिगमकर्ता, डी है व्यवहारवाद रूपांतरकर्ता और ई दिया गया विषय वस्तु संचारक। तो यहाँ पे दिया गया है कि कौन से पद पर्यावरण अध्ययन शिक्षक की विशेषताओं की व्याख्या करते हैं। तो दोस्तों ये विषय वस्तु संरक्षक ये नहीं होगा, संचारक नहीं होगा, बी है अधिगम सहजकर्ता ये होगा और सी है सह अधिगमकर्ता ये भी होगा, डी है व्यवहार व्यवहार रूपांतरकर्ता ये नहीं होगा और ई जो दिया गया है वो विषय वस्तु संचारक ये भी नहीं होगा। तो बी और सी किस ऑप्शन में आप देख पा रहे होंगे, ऑप्शन सी में बी और सी जो है ये करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ये यहाँ पे इंग्लिश में दिया गया बी एंड सी और ये हिंदी वाला बी और सी, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, evs शिक्षण अधिगम प्रक्रम में बज समूह का दायित्व है। evs पर शिक्षण अधिगम प्रक्रम में बज समूह का दायित्व है। ऑप्शन ए में दिया गया है ध्वनि प्रदूषण के प्रभाव पर नियंत्रण रखना, बी है संपादन के लक्ष्यों का आकलन करना, सी है छोटे समूह को कार्य पूर्ण करने के साथ साथ उन्हें एक समस्या देना, डी है विषय में अरुचि कम करना। तो यहाँ पे शिक्षण अधिगम प्रक्रम में बज समूह का दायित्व है ये बताना है। तो दोस्तों छोटे समूह को कार्य पूर्ण करने के साथ साथ उन्हें एक समस्या देना, ऑप्शन सी जो है ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जल भ्रमण के दौरान सीमा ने एक चमकीला रंगीन फूल वाला पौधा देखा। सीमा ने अपने अध्यापक से अनुरोध किया कि वे उसके बगीचे के लिए उस पौधे को उखाड़ें। अध्यापक ने उत्तर दिया, हर सुंदर फूल और पौधों को नहीं तोड़ा जाना चाहिए, यह एक दुर्लभ पौधा है और अगर सभी विद्यार्थी जंगल से पौधों को तोड़ने लगे तो प्रजाति नष्ट हो सकती है। अध्यापक पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के निम्नलिखित में से किस उद्देश्य को पूर्ण करने का प्रयास कर रहा है? ए दिया गया है मानव और पर्यावरण के बीच संबंधों की जागरूकता का विकास, बी दिया गया है यहाँ पे मानव क्रियाकलाप द्वारा उपजने वाली पर्यावरणीय समस्याओं के बारे में जागरूकता का विकास, और सी दिया गया है मानव प्रजाति के अस्तित्व के लिए पर्यावरण को संरक्षित करने की जागरूकता का विकास, डी दिया गया है पर्यावरणीय समस्याओं के समाधान हेतु उचित कार्यवाही सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी के बोध का विकास। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा इसमें से ए बी सी डी में से कौन कौन सा हो सकता है ये आपको बताना है। तो इसमें देखिए दोस्तों ए में जो दिया गया है, जैसा कि दिया गया है कि इसमें किस उद्देश्य को पूर्ण करने का प्रयास कर रहा है जो टीचर है, तो ऑप्शन ए में है मानव और पर्यावरण के बीच संबंधों की जागरूकता का विकास, ये तो हो जाएगा आपका। और बी में दिया गया है मानव क्रियाकलाप द्वारा उपजने वाली पर्यावरणीय समस्याओं के बारे में जागरूकता का विकास, ये भी होगा। सी है मानव प्रजाति के अस्तित्व के लिए पर्यावरण को संरक्षित करने की जागरूकता का विकास, ये भी होगा। डी में है पर्यावरणीय समस्याओं के समाधान हेतु उचित कार्रवाई सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी के बोध का विकास, ये नहीं होगा दोस्तों। तो ए बी सी किस ऑप्शन में आप देख पा रहे होंगे, ऑप्शन ए में ही दिया गया है, ये जो है इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी चिन्हित पर्यावरणीय समस्या के अध्ययन के लिए कौन सी विधि सर्वथा उपयुक्त है? किसी चिन्हित पर्यावरणीय समस्या के अध्ययन के लिए कौन सी विधि सर्वथा उपयुक्त है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए में दिया गया साक्षात्कार विधि, ये नहीं होगा, अवलोकन विधि नहीं होगा, समस्या समाधान विधि। ऑप्शन सी दोस्तों जो है यही करेक्ट आंसर होगा इसका, समस्या समाधान विधि। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, रेवती बच्चों को उनके द्वारा संकलित बीजों को लगाने के बारे में शिक्षित करना चाहती है, इसके लिए रेवती को निम्नलिखित में से किन संसाधनों का उपयोग करना चाहिए? ऑप्शन ए में दिया गया है सामुदायिक संसाधन, बी है संस्थागत संसाधन और सी है प्राकृतिक संसाधन, डी है प्रौद्योगिकीय संसाधन। इसमें जो है इसके लिए रेवती को निम्नलिखित में से किन संसाधनों का उपयोग करना चाहिए? तो दोस्तों ये सामुदायिक संसाधन का उपयोग करना चाहिए। ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, evs कक्षा में छात्रों से बहुत सारे प्रश्न पूछने से ऑप्शन ए है छात्र प्रतियों को बेहतर समझते हैं, बी दिया गया है कार्य छात्र कार्यों में लगे रहते हैं तथा उनके अनुशासन में सुधार होता है, सी है छात्रों को विषय का महत्व समझने में मदद मिलती है, डी है छात्रों के बीच भेद करने में मदद मिलती है। evs कक्षा में छात्रों से बहुत सारे प्रश्न पूछने चाहिए, छात्रों के बीच भेद करने में मदद मिलती है, नहीं। छात्रों के विषय को विषय का महत्व समझने में मदद मिलती है, नहीं। छात्र कार्यों में लगे रहते हैं और उनका अनुशासन में सुधार होता है, नहीं। छात्र प्रतियों को बेहतर समझते हैं। ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, स्वामी नदी के पास रहता है, भारी बारिश की वजह से पानी की पाइपलाइन क्षतिग्रस्त हो जाती है और पेयजल आपूर्ति बाधित हो जाती है। स्वामी के पिता पानी का केन खरीदते हैं। स्वामी अपने पिता से पूछता है, जब हमारी पास की नदी में इतना पानी बह रहा है तो हमें पानी को केन क्यों खरीदना पड़ता है? स्वामी के पिता को क्या करना चाहिए? ऑप्शन ए में दिया गया है, स्वामी से कहना चाहिए कि बारिश के मौसम में पानी प्रदूषित हो जाता है और ऐसा पानी सुरक्षित नहीं है। बी दिया गया है, स्वामी से कहना चाहिए कि नदी में के पानी में जीवाणु, विषाणु व अन्य परजीवी हो सकते हैं और बीमारी हो सकती है। सी है, स्वामी से कहना चाहिए कि पानी के केन में रखे पानी को उपचारित करके स्वच्छ बनाया गया है और वह पानी के लिए सुरक्षित है। डी है, स्वामी से कहना चाहिए कि वे नदी के पानी और पानी के केन में रखे पानी को गिलास में रखकर अवलोकन करके अंतर कर लिखें।
तो ये तो नहीं होगा दोस्तों, बी नहीं होगा। ये जो अवलोकन करके अंतर लिखें ये जो है सबसे बेस्ट आंसर होगा। ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, प्रभावी विचार विमर्श। ऑप्शन ए में दिया गया है मूल विषय से हट जाता है, बी है सहभागिता को प्रोत्साहित करता है, सी है आलोचना शामिल करता है, डी है सर्वोत्तम दृष्टिकोण की पहचान करने में मदद करता है। प्रभावी विचार विमर्श जो है ये सहभागिता को प्रोत्साहित करता है, तो ऑप्शन बी वाला जो है ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, कक्षा पाँच के कक्षा पाँच ने विद्यालय उद्यान में कुछ पौधे लगाने की योजना बनाई। टेसी ने सुझाव दिया कि लड़कों को गड्ढा खोदकर मिट्टी बाहर निकालना चाहिए और लड़कियां पौधों को पानी देंगी। कुछ ने इसका विरोध करते हुए कहा, लड़कियां गड्ढा क्यों नहीं खोद सकती? कक्षा अध्यापक को इस मुद्दे को कैसे संबोधित करना चाहिए? ऑप्शन ए में दिया गया है, बच्चों को कहना चाहिए कि टेसी सही है क्योंकि लड़के लड़कियों से शारीरिक रूप में ज़्यादा ताकतवर होते हैं। बी दिया गया है, बच्चों से कहना चाहिए कि लड़कियां लड़कों से ज़्यादा ध्यान रखती हैं इसलिए उन्हें ही पौधों को पानी देना चाहिए। सी है, बच्चों से कहना चाहिए कि वे अपनी पसंद के अनुसार पौधों लगाने में अपनी भूमिका चुन सकें। डी है, बच्चे से कहना चाहिए कि वे इस पर चर्चा करें कि लड़के और लड़कियों को क्या करना चाहिए और वे ऐसा क्यों सोचते हैं। ऑप्शन जो है दोस्तों इसका, बच्चों को कहना चाहिए कि टेसी सही है क्योंकि लड़के लड़कियों से शारीरिक रूप से ज़्यादा ताकतवर होते हैं, नहीं। बच्चों से कहना चाहिए कि लड़कियां लड़कों से ज़्यादा ध्यान रखती हैं इसलिए उन्हें ही पौधे को पानी देना चाहिए, नहीं। किसी एक पर जो है आपको फोर्स नहीं करना यहाँ पे। बच्चों से कहना चाहिए कि वे अपनी पसंद के अनुसार पौधे लगाने में अपनी भूमिका चुन सकते हैं। बच्चों से कहना चाहिए कि वे इस पर चर्चा करें कि लड़के और लड़कियों को क्या करना चाहिए और वे ऐसा क्यों सोचते हैं। ऑप्शन डी दोस्तों जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक का संबंध है। ऑप्शन ए में दिया गया है किसी छात्र के शैक्षिक तथा गैर शैक्षिक दोनों वृद्धि के क्षेत्रों से, बी है आकलन में नियमितता, सी है सीखने की समस्याओं की पहचान और डी है सब पाठ्य सामग्री क्रियाकलापों का मूल्यांकन। निरंतर एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक सम, आ, का संबंध है किसी छात्र के शैक्षिक तथा गैर शैक्षिक दोनों वृद्धि के क्षेत्रों से, तो ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से कौन से पर्यावरण अध्ययन के प्रक्रिया कौशल हैं? ए में दिया गया है तथ्यों की सूची बनाना, बी है सवाल उठाना, सी है परिकल्पनाएं बनाना, डी है परीक्षण करना और ई दिया गया है अंतिम निष्कर्ष पर पहुंचना, एफ है संवाद, जी है अवलोकन के आधार पर निष्कर्ष में परिवर्तन और एच दिया है आंकड़ों का विश्लेषण। कौन से पर्यावरण अध्ययन के प्रक्रिया कौशल हैं इनमें से एच ए से एच तक दिया गया है, तो इसमें से आपको बताना है। ए में दिया गया है तथ्यों की सूची बनाना, ये नहीं होगा। बी है सवाल उठाना, ये होगा। और सी दिया गया है परिकल्पनाएं बनाना, ये भी नहीं होगा। डी है परीक्षण करना, ये भी होगा। और ई है अंतिम निष्कर्ष पर पहुंचना, ये भी नहीं होगा। एफ है संवाद, ये होगा। जी है अवलोकन के आधार पर निष्कर्ष में परिवर्तन, ये भी होगा। आंकड़ों का विश्लेषण, ये भी होगा। इसमें से आप देख पा रहे होंगे ऑप्शन बी बी डी और डी वाला है ये, बी डी और एफ जी और एच किस ऑप्शन में है? ऑप्शन ए में ही आप देख पा रहे हैं, बी डी एफ जी और एच, ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, evs के शिक्षण हेतु प्रभावी शिक्षण अधिगम। ऑप्शन ए है महंगी होनी चाहिए, बी है शिक्षकों द्वारा स्वयं बनाई जानी चाहिए, सी है छात्र केंद्रित होनी चाहिए, डी है अवैयक्तिक होनी चाहिए। evs के शिक्षण हेतु प्रभावी शिक्षण अधिगम सामग्री जो है ये कैसी होनी चाहिए ये आपको बताना है। दोस्तों ये जो है छात्र केंद्रित होनी चाहिए, ऑप्शन सी आप देख पा रहे होंगे, ऑप्शन सी जो है ये इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ये दोस्तों अधिगम सामग्री यहाँ का जो है, यहाँ पे evs के शिक्षण हेतु प्रभावी शिक्षण अधिगम सामग्री, टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है दोस्तों, ये अधिगम सामग्री जो है ये यहाँ का है, यहाँ पे टाइपिंग हुआ है और इसका जो करेक्ट आंसर है ये छात्र केंद्रित होनी चाहिए, ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, अध्यापक ने विद्यार्थियों को बीज से पौधे कैसे उगाते हैं पढ़ाने के लिए बीज लाने को कहा। सोहा और तारा अलग अलग आकार के सरसों के बीज लाई। सोहा के बीज द्वारा सोहा के बीज तारा के बीजों से बड़े आकार के थे। अध्यापक ने विद्यार्थियों से पूछा कौन से बीज बड़े आकार के पौधे बनाएंगे। विद्यार्थियों के निम्नलिखित में से कौन सी प्रकृति, प्रक्रिया, प्रतिक्रिया उपयुक्त होगी। ऑप्शन ए में दिया गया है बड़े आकार के बीजों से बड़े पौधे लगेंगे, और ऑप्शन बी में दिया गया है, ये नहीं होगा, बी है छोटे आकार के बीजों से छोटे पौधे लगेंगे, सी है बड़े और छोटे आकार के बीजों से एक जैसे आकार के पौधे लगेंगे, ये भी नहीं होगा, और डी में दिया गया है बीजों को बो कर देखना पड़ेगा कि कौन से बीज बड़े उगेंगे। तो ऑप्शन डी दोस्तों ये जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, प्राथमिक स्तर पर प्रयोगात्मक कार्य का महत्व है। ऑप्शन ए में दिया गया प्रयोगात्मक कार्य के निष्कर्ष पर स्पष्ट रूप से केंद्रित होना, बी है जानकारी को लंबे समय तक बनाए रखने में सहायक होना, सी है सीखने की प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका को बढ़ावा देना, डी है छात्रों के भावात्मक क्षेत्र को बढ़ावा देना। यहाँ पे प्राथमिक स्तर पर प्रयोगात्मक कार्य का महत्व पूछा गया है, तो प्रयोगात्मक कार्य के निष्कर्ष पर स्पष्ट रूप से केंद्रित होना, जानकारी को लंबे समय तक बनाए रखने में सहाय सहायक होना, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन बी दोस्तों, सॉरी, यही करेक्ट आंसर होगा इसका। फर्स्ट में दिया गया है प्रयोगात्मक कार्य के निष्कर्ष पर स्पष्ट रूप से केंद्रित होना, ये तो नहीं होगा। बी है जानकारी को लंबे समय तक बनाए रखने में सहायक होना, ऑप्शन बी ही दोस्तों इसका जो है करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन और आज का यानी 17 जनवरी 2023 को जो ctet का पेपर हुआ था उसमें evs का जो क्वेश्चन पूछा गया था उसको वो क्वेश्चन जो है जैसा कि पार्ट वन में अगर आपने देख लिया होगा उसमें हम लोग कंटेंट के क्वेश्चन सॉल्व कर चुके थे और ये pedagogy के क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। इसमें लास्ट क्वेश्चन है ये आज का, शबाना वर्गीकरण पढ़ाने के लिए एक गतिविधि संचालित कर रही है कर रही थी। उसने अपने विद्यार्थियों को वस्तुओं को विभिन्न समूहों में रखने को कहा। रिद्धि ने चाकू और सेब को एक समूह में रखा। शबाना को क्या करना चाहिए? ऑप्शन ए में दिया गया है रिद्धि से कहना चाहिए कि चाकू धातु है और अन्य धातुओं के साथ रखा जाना चाहिए।
ये नहीं होगा। बी है, रिद्धि से कहना चाहिए कि वे सेब फल है और अन्य फलों के साथ रखा जाना चाहिए, नहीं। रिद्धि से कहना चाहिए कि उसने चाकू और सेब को एक साथ एक समूह में रखा है, जो गलत है, नहीं। रिद्धि से कहना चाहिए कि वो ये समझाए कि उसने चाकू और सेब को एक समूह में क्यों रखा है। ऑप्शन डी दोस्तों इसका जो है करेक्ट आंसर होगा। तो ये थे टोटल क्वेश्चन 17 जनवरी 2023 को पूछे गए हुए, जिसे हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अगले शिफ्ट का पेपर सॉल्व करेंगे, तो आप लोग बने रहिएगा इसी तरह इस चैनल पर। और दोस्तों आप लोग अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you. खुश रहिए, पढ़ते रहिए।